उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्नलिखित सीखने में सक्षम हो जाएँगे। 18वीं सदी के फ्रांस के समाज को समझने और वर्णित कर सकने में। 18वीं सदी के फ्रांस के समाज में असंतोष को समझ और उसका सविस्तार वर्णन कर सकने में। क्रांति की शुरुआत के कारणों को समझने और वर्णित कर सकने में। ये समझने में और वर्णित कर सकने में कि कैसे फ्रांस ने राजतंत्र का उन्मूलन कर गणतंत्र की स्थापना की। आतंक राज की शुरुआत और अंत को समझ सकने में और उसका विस्तार से वर्णन कर सकने में। महिलाओं पर क्रांति के प्रभाव को समझने और समझा सकने में। फ्रांस में दासता को खत्म करने वाली घटनाओं को समझने और उनका वर्णन कर सकने में। नेपोलियन बोनापार्ट के उदय और पतन को समझने और समझा सकने में। 18वीं सदी के उत्तरार्ध में फ्रांसीसी समाज। 1774 में 20 साल की उम्र में बूरबों राजवंश का लुई सोलहवां फ्रांस की राजगद्दी पर आसीन हुआ। उसका विवाह ऑस्ट्रिया की राजकुमारी मेरी एंतोइनेत से हुआ था। राज्यारोहण के समय उसने राजकोष खाली पाया। लंबे समय तक चले युद्धों के कारण फ्रांस पर 10 अरब लिव्र फ्रांस की मुद्रा, जिसे सत्रह सौ चौरानवे में बंद कर दिया गया था, उससे अधिक कर्ज चढ़ गया था। सेना के रखरखाव, राजदरबार, सरकारी कार्यालयों और विश्वविद्यालयों के लिए नियमित खर्चों को पूरा करने के लिए लुई सोलहवें को करों में वृद्धि करने के लिए मजबूर होना पड़ा। 18वीं सदी में फ्रांसीसी समाज तीन एस्टेट्स में बंटा था। पहले एस्टेट में पादरी शामिल थे जो चर्च में विशेष सेवाएँ देते थे। दूसरी एस्टेट में कुलीन शामिल थे। कुलीनता जन्म से उत्तराधिकार में मिलती थी। तीसरा एस्टेट आगे तीन वर्गों में बटा था। बड़े व्यापारियों, विक्रेताओं, दरबार के अधिकारियों आदि का पहला वर्ग अपेक्षाकृत समृद्ध था। किसानों और कारीगरों के दूसरे वर्ग के पास बहुत मामूली धन था।
भूमिहीन किसानों, मजदूरों और नौकरों का तीसरा वर्ग सबसे गरीब था। प्रथम दो एस्टेट्स के लोगों को कई विशेषाधिकार प्राप्त थे। इनमें राज्य को दिए जाने वाले करों से छूट भी शामिल थी। केवल तीसरा एस्टेट करों का भुगतान करता था। चर्च भी किसानों से टाइद नामक कर वसूलता था। तीसरे एस्टेट के सभी सदस्यों को टाइल नामक प्रत्यक्ष कर और कई अन्य अप्रत्यक्ष करों का भुगतान करना पड़ता था। एस्टेट में विभाजित फ्रांसीसी समाज मध्यकालीन सामंती व्यवस्था के अधीन विकसित हुआ था। 18वीं शताब्दी में फ्रांसीसी समाज में असंतोष के कारण जीने का संघर्ष। फ्रांस की बढ़ती जनसंख्या से खाद्य की कमी पैदा हो गई, क्योंकि अनाज का उत्पादन उसकी मांग से बहुत कम था। अधिकांश लोगों के मुख्य खाद्य पावरोटी की कीमत में तेज़ी से वृद्धि हुई। कारखानों में कम मजदूरी पाने वाले श्रमिकों के पास बढ़ती कीमतों के साथ तालमेल बैठाने के लिए पर्याप्त धन नहीं होता था। अमीर गरीब की खाई चौड़ी होती गई। ये स्थिति तब और बदतर हो जाती जब सूखे या ओले के प्रकोप से पैदावार गिर जाती थी। इससे रोजी रोटी का संकट पैदा हो जाता था। ये एक चरम स्थिति थी जब यहाँ तक कि आजीविका के मूलभूत साधन भी संकट में पड़ जाते थे। उभरते मध्य वर्ग ने विशेषाधिकारों के अंत की कल्पना की, किसान और कामगार। किसान और कामगार कभी-कभी खाद्य की कमी और भारी करों के खिलाफ विद्रोह कर देते थे, लेकिन समाज में बुनियादी बदलाव लाने के लिए उनके पास पर्याप्त साधन नहीं थे। इस समय फ्रांसीसी समाज में एक अमीर सामाजिक समूह मध्यम वर्ग उभर रहा था। इस श्रेणी में वकील और प्रशासक पढ़े लिखे लोग थे। इनका मानना था कि जन्मना विशेष अधिकार नहीं होने चाहिए।
लॉक और रूसो जैसे दार्शनिकों ने स्वतंत्रता, समान नियमों तथा समान अवसरों के विचार पर आधारित समाज की कल्पना की। फ्रांसीसी दार्शनिक मॉन्टेस्क्यू ने सरकार के अंदर विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच सत्ता विभाजन की बात कही। अमेरिकी संविधान और उसमें दी गई व्यक्तिगत अधिकारों की गारंटी ने फ्रांसीसी राजनीतिक चिंतकों के लिए एक आदर्श उदाहरण स्थापित किया। ये विचार तेज़ी से फैले और उन्हें फ्रांसीसी जनता से समर्थन मिला। क्रांति की शुरुआत। 5 मई सत्रह को लुई सोलहवें ने करों में वृद्धि करने के प्रस्ताव के लिए एस्टेट्स जनरल की एक बैठक बुलाई। एस्टेट्स जनरल एक राजनीतिक संस्था थी, जिसमें तीनों एस्टेट्स अपने-अपने प्रतिनिधि भेजते थे। अतीत में प्रत्येक एस्टेट एक वोट दे सकता था। इस बार तीसरे एस्टेट के प्रतिनिधियों ने मांग रखी कि अब की बार पूरी सभा द्वारा मतदान कराया जाना चाहिए, जिसमें प्रत्येक सदस्य को एक मत देने का अधिकार हो। जब सम्राट ने इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया तो तीसरे एस्टेट के प्रतिनिधि विरोध जताते हुए सभा से बाहर चले गए। 20 जून को ये प्रतिनिधि वर्साई के इंडोर टेनिस कोर्ट में जमा हुए। उन्होंने अपने आप को नेशनल असेंबली घोषित कर दिया और फ्रांस के लिए एक संविधान का प्रारूप तैयार किया। 4 अगस्त सत्रह की रात को असेंबली ने करों, कर्तव्यों और बंधनों वाली सामंती व्यवस्था के उन्मूलन का आदेश पारित किया। फ्रांस संवैधानिक राजतंत्र बन गया। नेशनल असेंबली ने सन सत्रह सौ इक्यानवे में संविधान का प्रारूप पूरा कर लिया। इसने राजा की शक्तियों को कम करके उसे तीन संस्थानों, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका को सौंप दिया। इससे फ्रांस संवैधानिक राजतंत्र बन गया। सन सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान ने कानून बनाने का अधिकार नेशनल असेंबली को सौंप दिया। नेशनल असेंबली अप्रत्यक्ष रूप से चुनी जाती थी।
नागरिक एक निर्वाचक समूह का चुनाव करते थे, जो पुनः असेंबली को चुनते थे। संविधान में मनुष्यों एवं नागरिकों के अधिकार घोषणा पत्र में जीवन के अधिकार, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार और कानूनी बराबरी के अधिकार पर बल दिया गया है। फ्रांस में राजतंत्र का उन्मूलन और गणतंत्र की स्थापना। क्रांति के बाद लंबे समय तक फ्रांस में स्थिति तनावपूर्ण बनी रही। लुई सोलहवें ने सत्रह से फ्रांस में हो रही क्रांतिकारी घटनाओं को रोकने के लिए पड़ोसी राज्यों से मदद मांगी। इससे पहले कि वे कार्रवाई करते, अप्रैल सत्रह में नेशनल असेंबली ने प्रशा एवं ऑस्ट्रिया के विरुद्ध युद्ध की घोषणा का प्रस्ताव पारित कर दिया। ये सभी यूरोपीय राजाओं एवं कुलीनों के विरुद्ध जनता की जंग थी। क्रांतिकारी युद्धों से भारी क्षति एवं आर्थिक कठिनाइयाँ झेलनी पड़ी। फिर भी लोगों का एक बड़ा वर्ग युद्ध आगे बढ़ाना चाहता था, क्योंकि सत्रह के संविधान से सिर्फ़ अमीरों को ही राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए थे। जल्दी ही सरकारी नीतियों और अपनी कार्य योजनाओं पर चर्चा करने के लिए राजनीतिक क्लबों का गठन होने लगा। इनमें से जैकोबिन क्लब सबसे सफल था, जिसका नेतृत्व मैक्समिलियन रोब्सपियर कर रहा था। इस क्लब के सदस्य मुख्यतः समाज के कम समृद्ध हिस्से से आते थे। सत्रह की गर्मियों में जैकोबिनों ने ट्यूलेरिये के महल पर धावा बोल दिया और राजा को कई घंटों तक बंधक बनाए रखा। शाही परिवार को जेल में डाल दिया गया। 21 आतंक राज। सन सत्रह से सत्रह तक के काल को आतंक राज कहा जाता है। रोबेस्पियर ने कठोर नियंत्रण एवं दंड की सख्त नीति अपनाई। हर कोई जिसे वो अपना दुश्मन मानता था, उसे गिरफ़्तार कर लिया और गिलोटिन पर चढ़ाकर मार डाला जाता था। इसमें पादरी, पुराने कुलीन, अन्य राजनीतिक दलों के सदस्य, उससे असहमति रखने वाले स्वयं उसकी पार्टी के सदस्य शामिल थे।
रोबेस्पियर सरकार ने मजदूरी एवं कीमतों की अधिकतम सीमा तय कर दी। गोश्त एवं पाव रोटी की राशनिंग कर दी गई। किसानों को अपना अनाज शहरों में ले जाकर सरकार द्वारा तय कीमत पर बेचने के लिए बाध्य किया गया। सभी नागरिकों को साबुत गेहूँ से बनी समता रोटी खाने के लिए बाध्य किया गया। अपेक्षाकृत महँगे सफ़ेद आटे की रोटी पर रोक लगा दी गई। परंपरागत मॉन्स्यूर पुरुष एवं मदाम महिला के स्थान पर अब पुरुषों एवं महिलाओं को सितोयेन एवं सितोईन अर्थात नागरिक के नाम से संबोधित किया जाने लगा। चर्चों के भवनों को बैरक या दफ्तर बना दिया गया। रोबेस्पियर ने अपनी नीतियों को इतनी सख्ती से लागू किया कि उसके समर्थक भी उसके खिलाफ हो गए और संशोधन की मांग करने लगे। अंततः जुलाई सत्रह में उसे दोषी ठहराया गया और गिरफ़्तार करके उसे गिलोटिन पर चढ़ा दिया गया। डायरेक्टरी शासित फ्रांस। जैकोबिन सरकार के पतन के बाद संपन्न मध्य वर्ग के पास सत्ता आ गई। नया संविधान बनाया गया, जिसके तहत संपत्तिहीन तबके को मताधिकार से वंचित कर दिया गया। इस संविधान में दो विधान परिषदों का प्रावधान किया गया, जो पाँच सदस्यों वाली कार्यपालिका डायरेक्टरी को नियुक्त करती। ये प्रावधान एक व्यक्ति में सत्ता न केंद्रित हो, इससे बचने के लिए किया गया था। लेकिन डायरेक्टरों का झगड़ा अक्सर विधान परिषदों से होता रहता था। क्या महिलाओं के लिए भी क्रांति हुई? महिलाओं ने फ्रांस की क्रांतिकारी घटनाओं में सक्रिय रूप से भाग लिया था। फिर भी उनके जीवन में सुधार करने के लिए कोई कदम नहीं उठाया गया। तीसरे एस्टेट की महिलाएँ कड़ी मेहनत करती थीं, कपड़ों की धुलाई करती थीं, बाजारों में फल, फूल और सब्ज़ियाँ बेचती थीं अथवा घरेलू नौकर के रूप में काम करती थीं।
महिलाओं के लिए पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था नहीं थी। केवल तीसरे एस्टेट के धनी परिवारों की लड़कियाँ ही कॉन्वेंट में पढ़ने जाती थीं, जिसके बाद उनकी मर्ज़ी के खिलाफ शादी कर दी जाती थी। उनकी मजदूरी पुरुषों की तुलना में कम थी। समाज में अपनी उचित स्थिति हासिल करने के लिए महिलाओं ने अपने स्वयं के क्लब शुरू किए। उनमें the Society of Revolutionary and Republican Women सबसे मशहूर क्लब था। महिलाएँ इस बात से निराश हुईं कि सत्रह के संविधान में उन्हें निष्क्रिय नागरिक का दर्जा दिया गया था। महिलाओं ने मताधिकार असेंबली के लिए चुने जाने तथा राजनीतिक पदों की मांग रखी। प्रारंभिक वर्षों में क्रांतिकारी सरकार ने महिलाओं के लिए स्कूलों की स्थापना की और स्कूली शिक्षा अनिवार्य बना दी। लड़कियों की सहमति के बिना उनकी शादी नहीं की जा सकती थी। विवाह को एक अनुबंध बनाया गया था, जिसे नागरिक कानून के तहत पंजीकृत किया जाता था। महिलाएँ तलाक के लिए भी आवेदन कर सकती थीं। अब महिलाएँ व्यावसायिक प्रशिक्षण ले सकती थीं, कलाकार बन सकती थीं और छोटे-मोटे व्यवसाय चला सकती थीं। कई जानी मानी महिलाओं को गिरफ़्तार कर लिया गया और उनमें से कुछ को फांसी पर चढ़ा दिया गया। 200 वर्षों के लंबे संघर्ष के बाद फ्रांसीसी महिलाओं को अंत में 1946 में मताधिकार मिल पाया। दास प्रथा का उन्मूलन। तीन कैरिबियाई उपनिवेश, मार्टिनिक, गॉडेलोप और सैन डोमिंगो में तंबाकू, कॉफ़ी, नील और चीनी के बड़े बड़े बागान थे। लेकिन यूरोपीय लोग अपरिचित एवं दूर देश जाने और काम करने के लिए तैयार नहीं थे। इससे बागानों में श्रम की कमी पैदा हुई। इस कमी को यूरोप, अफ्रीका एवं अमेरिका के बीच त्रिकोणीय दास व्यापार द्वारा पूरा किया गया। दास व्यापार सत्रहवीं शताब्दी में शुरू हुआ था। फ्रांसीसी व्यापारी अफ्रीकी सरदारों से दास खरीदते थे और अटलांटिक महासागर के पार कैरिबियाई देशों तक तीन माह की लंबी समुद्री यात्रा के लिए जहाजों में उन्हें ठूस दिया जाता था।
ये तीन महीने की लंबी यात्रा थी। वहाँ उन्हें श्रम की कमी को पूरा करने के लिए बागान मालिकों को बेच दिया जाता था। वहाँ वे वृक्षारोपण मालिकों को बेचे गए थे। बोर्दे और नानते जैसे बंदरगाह शोषणकारी दास व्यापार के कारण ही समृद्ध नगर बन गए। 18वीं सदी में फ्रांस में दास प्रथा की ज़्यादा निंदा नहीं होती थी। नेशनल असेंबली में व्यक्ति के मूलभूत अधिकार उपनिवेशों में रहने वाली प्रजा सहित समस्त फ्रांसीसी प्रजा को प्रदान किए जाने पर बहस हुई थी। परंतु दास व्यापार पर अत्यधिक निर्भर व्यापारियों के विरोध के भय से नेशनल असेंबली में कोई कानून पारित नहीं किया गया। सत्रह में जैकोबिनों के अधीन कन्वेंशन ने दासता को समाप्त कर दिया। दुर्भाग्य से दस वर्ष बाद नेपोलियन ने दास प्रथा पुनः शुरू कर दी। फ्रांसीसी उपनिवेशों से अंतिम रूप से दास प्रथा का उन्मूलन 1848 में किया गया। क्रांति और रोज़ाना की ज़िंदगी। सन सत्रह से बाद के वर्षों में फ्रांस के पुरुषों, महिलाओं एवं बच्चों के जीवन में अनेक परिवर्तन आए। क्रांतिकारी सरकार ने स्वतंत्रता एवं समानता के आदर्शों को रोज़ाना की ज़िंदगी में उतारने के लिए कई कानून बनाए। इनमें से सबसे महत्वपूर्ण कानून सेंसरशिप की समाप्ति थी। सन सत्रह में ये कानून बास्तील के विध्वंस के तुरंत बाद अस्तित्व में आया। इससे पहले सभी लिखित सामग्री और सांस्कृतिक गतिविधियों के लिए राजा की स्वीकृति प्राप्त करना ज़रूरी था। पुरुषों और नागरिकों के अधिकारों के घोषणा पत्र ने भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को नैसर्गिक अधिकार घोषित कर दिया। परिणाम स्वरूप जल्दी ही फ्रांस में अखबारों, पर्चों, पुस्तकों एवं छपी हुई तस्वीरों के रूप में साहित्य की बाढ़ आ गई, जहाँ से वे गाँव देहात तक जा पहुँचे। नाटकों, गानों आदि जैसी सांस्कृतिक गतिविधियों ने जनता का ध्यान आकर्षित किया। इससे उन्हें स्वतंत्रता और न्याय के विचारों से जुड़ने में मदद मिली।
दास प्रथा का उन्मूलन। 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट ने खुद को फ्रांस का सम्राट घोषित कर दिया। नेपोलियन खुद को यूरोप के आधुनिकीकरण के वाहक के रूप में देखता था। उसने पड़ोस के राज्यों को जीत लिया। पुराने राजवंशों को हटाकर उसने नए राज्य बनाए और अपने खानदान के लोगों को उनका शासक बना दिया। शुरू शुरू में नेपोलियन को मुक्तिदाता के रूप में देखा गया, लेकिन ये राय जल्दी ही बदल गई और उसे हमलावर के रूप में देखा जाने लगा। फिर भी उसके कुछ सुधारों का यूरोप पर स्थायी प्रभाव पड़ा। 1815 में वाटरलू में उसकी हार हुई। स्वतंत्रता और जनवादी अधिकारों का विचार फ्रांसीसी क्रांति का सबसे महत्वपूर्ण योगदान था। इसके प्रभाव तले यूरोप के कई हिस्सों में सामंती व्यवस्था खत्म हो गई। सारांश। हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। 18वीं सदी में फ्रांसीसी समाज तीन एस्टेट्स में बटा था। तीसरे एस्टेट में समृद्ध व्यवसायी, व्यापारी, पेशेवर लोग, गरीब किसान, कारीगर आदि शामिल थे। 18वीं सदी के फ्रांस को जीने का संघर्ष करना पड़ा। ये ऐसी विपदापूर्ण स्थिति है जब आजीविका के मूलभूत साधन भी संकट में पड़ गए थे। प्रारूप संविधान ने राजा की शक्तियों को कम करके उसे तीन संस्थानों, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका को सौंप दिया। इससे फ्रांस एक संवैधानिक राजतंत्र बन गया। 21 सितंबर सत्रह को फ्रांस ने राजतंत्र को समाप्त करके फ्रांस को गणराज्य घोषित कर दिया। राजा लुई सोलहवें और कुछ समय बाद रानी मेरी एंतोइनेत को सार्वजनिक रूप से फांसी पर लटका दिया गया। सत्रह से सत्रह की अवधि को आतंक का राज कहा जाता है।
200 वर्षों के लंबे संघर्ष के बाद अंततः फ्रांसीसी महिलाओं को 1946 में मताधिकार मिल पाया। सत्रह में जैकोबिनों के अधीन कन्वेंशन ने दास प्रथा को समाप्त कर दिया। दस साल बाद नेपोलियन बोनापार्ट ने इसे फिर शुरू कर दिया, लेकिन अंततः 1848 में सभी फ्रांसीसी उपनिवेशों में दास प्रथा को समाप्त कर दिया गया।